हेलो बच्चो क्या हाल चालासा करते हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे तो देखे बच्चो एक बार विट्ट से हमारी और आपकी मुलागात अपने बहुत बेहतरी ने चैनल आज इस पीश्टेरी क्वाइंट के एक बहुत बेदरी लेक्चर में हो गई है जिस लेक्चर का नाम है प्रैक्टिस सेट जीरो वन किसका एबल्यूशन चेक्टर का क्लाश 12 के हमारे जो भी बच्चे देख रहे हैं हमको उन सभी के लिए सबसे जहुरी बात है कि पहली बात तो चैनल पे आपका इस्टाइटिंग से पांच लेक्चर अफ्लोड हो चुका है लिंक डिस्रिप्शन में है आराम से चेक करके देख लीजिए उनी लेक्चर के इस् बहुत इंपॉटन जानका लिए कि अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजेगा क्यों दो हजार चौबिस के बोर्ड के पेपर में आप किसी भी बोर्ड के हमको देख रहे हैं यूपियों सिब्यस्तियों आई टेस्तियों तो बाइलाजी का प्रैक्टिस सेट जीरो वर्ट अब देखें इसमें अब लिए उसे चैपकर से पूछ रहा है अब इन कुश्चन को सॉल्व करने के लिए कोई ट्रिक नहीं है कोई और ब्यवस्था नहीं है सब ब्यवस्था कहां है लेक्चर में है जिन लेक्चर से पढ़ा के स्लाइड कुछ कुश्चन बताएंगे जो प्योर पेपर में आने की संभावना से तालुकात रखता है अच्छा अब देखें इसको सुल्व करते हैं तो पहला कुश्चन है study of history of life forms on earth कहरा रही है study of history of life forms on earth on earth मतलब इसका कहने कही है कि हमारे प्रिथभी पे जो भी जीवन का सुल्वात हुआ है उसका जो study उसका जो अध्यान है वो किसके अंदर आता है study of history of life forms on earth is noon एच तो बहुत बेतर ही आप से वन वर्ड में पूछ लेता है पिनाल वन वर्ड में तो यह पॉसिबल नहीं है लेकिन आप से question यह बेरी सॉइड टाइप में सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें जंगल का यहीं नियम है सेर जो है वो हिरन को खाता है क्यों सेर को अगर जिंदा रहना है तो अपना सिकार किसी न किसी को बनाना ही पड़े गा अगर आपको आसानी से नंबर पाना है तो बड़ा मुश्किल काम है क्यों आसानी से नंबर नहीं मिलेगा नंबर पढ़ने से मिलेगा अगर आप मल करने को नहीं कहते हैं क्यों आप पॉस करिए क्विश्चन पढ़के अपना आराम से चेक कर लिजिए हमारे तरब से कोई रोक टोक नहीं है लेकिन आप पान सेकेंड दस सेकेंड आप पॉस करवाएं उसमें वीडियो का लेंथ बढ़ जाता है फिर जैसे तीसरा है यूनिट पॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉ उनिट क्या है तो उसका कोई यूनिट नहीं है वो सब को ले के खुड से ही वाल्व होता है तो जब पूरी की पूरी पूरी पूर्पूलेशन इवाल्व करेगी तब जाके विल्यूसर होना संभव है अगला कहरा है डिश्टेंस आफ श्टार्स मीजर्ड इनकच्छा एक में बच्चसे कूछ जाता है तरोंकी दूरी किसमे नाती जाती है जैसर अपको अपने घर से जाना है कहां कलकत्त अब आपका घर मालाद में है तो गाजिआबाद से कलकत्त किति दूर होगा करीट 24,000 किलो मिटर तो हो गई हमारे इकटाब से, तो इससाहीं हम लोग किलो मिटर चांद तारों को तोड़े लाउंगा मैं गान है लेकिन कई से तोड़ सकते हैं इतना आसान है चांद तारों तोड़ना तो इसको किसमें नापा जाता है यह है light years किसमें आपेंगे? light years में आपेंगे अगर फिस चलमते जा कहता है origin of universities occurring origin of universe is occurring origin of universe मतलब ब्रम्हांड का सुरुआइट ब्रम्हांड की origin, ब्रम्हांड की उत्पतّ कैसे हुई? कब हुई? कितने टाइंश पहले हुई? तो इसका answer क्या होगा हमारे ताप से यंसी आइडी गहते हैं 20 billion year ago फिर देखे origin of earth तीन question बनते हैं origin of universe origin of earth उसके बाद origin of life तीनों important है पहला origin of universe मतलब ब्रहमांड कितने साल पहले बना एक billion मतलब एक अरब 20 billion मतलब 20 अरब साल पहले उसके बाद जब ब्रहमांड बना तभी प्रित्वी बनी होगी प्रित्वी कितने साल पहले बनी प्रित्वी हमारी बनी आसे करी साड़े चार अरब साल पहले 4.5 billion year ago अब उस प्रित्वी पे life कितने साल पहले आई सिर्फ और सिर्फ 4 billion year ago ठीक अगरा question देखे formation of Nibule निबूले जानते हैं आप लोग लेक्चरवा में पढ़ाये थे निबूले क्या होता है हमने बताया था एकात मतलब मानके चलिए 10-12 kg लीजे बूंदी वाला लड्डू क्या करेंगे खाना नहीं है उसके अंदर रखना है बम बम रखके उसको दगा देना है जब जोबाय में उसका छोटा-छोटा बूंदी रहेगा जब बम दगेगा तो बूंदी वाले लड्डू से छोटा-छोटा बूंदी अलग-अलग हो जाए गा वैसे जब इस्टाइटिंग में बिग बैंग थे ओरी के तरफ से घटना घटी थुई कि बहुत सारी चक्तान वहां से क्या बना था हमारा यूनिवर्स का फॉर्मेशन हुआ और दमाके में जैसे लड्डू के छोटे-छोटे बूंदी अलग हो जाएंगे वैसे पूरा जो एक में था सब अलग-अलग हो गया वही बाद में बना गैलक्सी तो यूनिवर्स के टुकड़ों को हम लोग क अग्वा कैसे था फॉर्मेशन आफ निव्यूले फ्रॉम भीगवायंग त्योरी अग्रा कुश्चन क्या है प्रिमिटिव एट्मॉस्पियर ऑफ अर्थ वॉस एक्चुली जब प्रिख भी बनी थी प्रो के लिए टिक हम लोग से पढ़ते हैं ना उसमें जब कहते हैं कि प्रो मतलब प्रिमिटिव जो पहले आया यूं मतलब बाद में जो अच्छे से डिबलब हुआ तो कहना जब अर्थ बननी शुरू हुई थी करीबास चार अरफ साल पहले उस समय यहां का एट्मॉस्पियर कैसा था या वह यहां पर हवा थी कि नहीं थी क्या कहिते था वही यह बहुत इंपॉर्टन कुश्चन है थीन आप सकना और ऑपस्टिग इपमास्पियर रिडीम मैं और या बक्यूम आत्मॉस्पियर के कह रहा है पहले में और ऑख सीडियुजिंग आइपमस्पियर मतलब चारफ और तशीजन नहीं थी और सब गया थी तीसमा कह रहा है ब या रिडूजिंग एट्मॉस्पियर अगला क्विस्टन देखें बॉलकायनी पिरक्षन कोज़ें बॉलकायनी के उवा कैसे हुआ कैसे नहीं हुआ क्या दिक्कत था जोला मुखी फूटने का कारण क्या था हर एक चीज लिक्चर में समझाएं यहां समझाएंगे तो वीडियो लॉंग हो जाएगे इतना समझिए कि हमारे अर्थ का तीन लेयर होता है क्रेश्ट मेंटल को और क्रेश्ट वह है जिसके हम लोग खड़े हैं चुछाथ में प्रत्वी बहुत गर्म थी क्योंकि धरमाकर से आई इकि बिग बैंक से औरी के तरफ से तो उसमें कन्डीशन क्या था उससे क्या क्या बना अब देखें जब अंदर से आग निकल के बाहर आई तो क्या क्या कंडिशन हुआ कि बहलें दो प्झामपल नहीं बगल में बना लें। यह है हमारे हमारे बरे हैं जु давно भेए इसके क्या रहा मिलं पर जो पर का मिल रहा है सामान गिलत है जो भी उसके भी स्पोर्ट हुआ था तो उसमें से जो भी मैटेजियल हमको अप्टेंड हुआ था ज्वाला मुली के अंदर से उसके तीन चीज बना पहला यह बन गए चक्तान के फॉर्म में वही हमारे प्रिजबी पे हमारा पूरा लेयर जहां हम लोग थिए तीसरा भाहिए बी पूछना है फॉर्मेशन ऐसा गारा जलेगा तो पानी के भीन संभाव कहने का मतलब है कि प्रिजबी में अंदर बिल्कुल और है तो बीच बीच के इससे आएग तो यहां से आग निकल के इससे आएगी तो यह पानी वाला जोंबी तो पढ़ेग मेंटल वाला भी तो जोड पड़ेगा तो यहां से जो वाटर बैपर था उसको उपर लाया था तो सब्सक्राइब करवाए हैं ध्यान से पढ़िये कुछ ना के लिए सुनते लिए अगला कुश्चन है थेओरी ऑफ स्पॉंटेनेस जन्रेशन वाला थेओरिया याद रोद है कि सब भुला गए याद है याद करिए इंपॉंटेन्ट है गोड में आता है कह रहा है थेओरी ऑफ स्पॉंटेनेस जन्रेशन क्या है जब प्रिचुभी बन रही थी तो साइंटिस्टों ने अनुमान लगाया जैसे आज हम दोग सोचें कि भाईया प्रिचुभी किसे बनी हो अखिर कैसे आ है बन कि आई है कहां से आई है तो पता हमको क्या लगा बैया पता यह लगा कि कुछ ताइंटिस्ट ने अपनी अलग अलग थेओरी दी कुछ थेओरी हम पढ़ाएं सब बरबाद है उसका कोई मसलब नहीं लेक्शर में बता जी इंपॉर्टेंट नहीं है पहली इंपॉर् पूस किया मतब किस में दिया था अरिश्टार्टल ने लेडिया वौनहलमांट ने दिया दाल्विन ने दिया कि अरिश्टोल और वॉनहें मसलें दिया धूर्ग कहाने के लिए लिंख दिस्क्रीप्शन में है लेक्शर देखिये पिर निए फेष्वरिया बायोजेनिसीज़ उसलिश नहीं कहते हैं इस प्रेसे law बायोजेनिसीज़ गलंग तї थे अहलु पूछ арा है कि अचछा अच्छ पाश्चर किस ने दिया था लुइस पाश्चर जी ने दिया था और अंतिम को इस चन पूछ रहा है जो थेओरी ऑफ बायोजनिसिस है जिसको लुइस पाश्चर जी ने दिया था इसमें उन्होंने एक रूप किया था कि आखिर हमारे जीवन की सुरुवात कही से हुई आप ये या दूसरा चीज क्या कंडीशन था इस थेओरी में उन्होंने बताया जो कुछ भी है सब बायोजनिसिस बायलोजी के कारण ही पना है बायो का बेस क्या है री प्रोड़क्शन जह मेल और फीमेल प्रोड़क्शन करें के तभी उनका स्पिस्टी जागे बढ़पाए य यही उन्होंने में ची constants बताया था अचा वो रहने वाले थे यूणान ग्रीक रीक के बाता मिसायत बोलते यह लेकिन सुनिए बोर्ड में आएगा जखान कम पड़ गई इसलिए नहीं लिखवाए एक क्विश्चन है आएगा कि थेओरी ओफ बायो जनेसिद को ही प्रूब एक्सपेरिमेंटली किस साइंटिस्ट ने किया था तो उसको लुईस पास्चर ने ही प्रूब किया था किस एक्सपेरिमेंट द्वारा उस एक्सपेरिमेंट का नाम क्या है तूस एक्सपेरिमेंट का नाम है भईया स्वान नेक एक्सपेरिमेंट स्वान नेक एक्सपेरिमेंट जैसे ही चैनल पे जाएंगे स्वान नेक एक्सपेरिमेंट पे एक सेपरेट वीडियो बना हुआ ह आप लोग देख सकते हैं, स्लाइड जीरो वन, मतलब इस चैप्टर का लेक्चर जीरो वन, लेक्चर जीरो टू, लेक्चर जीरो टू, लेक्चर जीरो ट्री ही है, स्वालने के एक्पिर्मेंट, उसी तीनों से बारा रुष्टिन बनाए गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ते रहे हैं, मज़ा लेते रहे हैं, एक भी कुई स्चन्ना समझ में आया हो, तुरंट कमेंट करके बताइए, हम पढ़ा रहे हैं, तो जिम्मेदारी हमारी है, आपको रिप्लाई देने का, आपको एंसर देने का, बाकि अगर कोई दिक्कत हो, दिक्कत रहने नहीं देंगे, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारी टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन नहीं किया है, क्योंकि इन सब की स्लाइट उसी पर जाती है, उसको जॉइन कर लीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं, एक एक लेक्चर का आपको स्लाइट मिलेगा, पेडियाप मिलेगा, जो भी आपकी जरूरत है, आपकी जरूरत पूरी की जाएंगी, 2014 में हमारे चैनल से आप सब के द्वारा बेहतर रेजल्ट आना ही, चाहिए, इस साइट से अगर इतनी मेहनत हो रही, तो जो लोग आप लोग देख रहे हैं, आपके तरफ से भी मेहनत में कोई कमी ना रहे, तो मिलेंगे नेक्ष लेक्चर में तब तक के लिए, ओके बाद,